नमस्कार, मैं हूं कंचन राय और आप देख रहे हैं Rashtra Aajkal. और आज मैं लेकर आई हूं हमारा विशेष कार्यक्रम हम तो पूछेंगे सवाल जनता के और मुद्दे जनहित के। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे चीफ सर। सर, स्वागत है हमारे स्टूडियो में आपका।
धन्यवाद धन्यवाद आपका बहुत बहुत।
जी जी बिल्कुल। आ, हम आज से आ, आज आपसे आज कुछ सवाल पूछेंगे, सवाल जो जनता के हैं और मुद्दे जनहित के।
जी। बिल्कुल बिल्कुल, क्यों नहीं।
जी आ, आज जो अभी जो भोपाल में इतना बड़ा कांड हुआ है, जो मासूमों ने अपनी जान गंवाई है, उसके बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा आपको कि मासूमों ने जान गंवाई नहीं है, बल्कि अस्पताल की प्रबंधन की लापरवाही की वजह से उनको जान गंवानी पड़ी।
जी।
ये ऐसी मौत थी जो जिनका अंदाज़ा ना तो उनके घर वालों को था। मासूम बच्चे तो मासूम ही होते हैं, उनके जो पेरेंट्स हैं, माँ बाप, किसी को भी अंदाज़ा नहीं था कि ऐसा हो जाएगा।
तो क्या लगता है कहीं ना कहीं किसकी लापरवाही सामने आई है?
लेकिन देखिए, लापरवाही अब अगर हम ये बोलें कि मुख्यमंत्री की है, हम ये कहें कि स्वास्थ्य मंत्री की है, उससे कुछ नहीं होगा। लापरवाही है वहाँ के लोगों की, वहाँ के जो व्यवस्था देखते हैं उन लोगों की लापरवाही है। वो जो ठेकेदार है वहाँ पे जो जिस तरह से काम करते हैं, विद्युत व्यवस्था, सेफ्टी की चीज़ें वहाँ पे उपलब्ध है कि नहीं है, ये सवाल ये उठता है कि ये सब कौन देखता है।
तो कहीं ना कहीं आप फायर सेफ्टी की व्यवस्था थी या नहीं थी?
जी। देखिए, फायर सेफ्टी की व्यवस्था जो प्रशासन ने बताया अभी, जो मीडिया में हम लोग देख रहे हैं, वहाँ पे इस तरह की व्यवस्था का तो अभाव है और उसी के चलते वहाँ पर ये कांड हुआ। अगर वहाँ पर व्यवस्थाएं दुरुस्त होती तो मुझे लगता है ये सब नहीं होता। लेकिन अगर बच्चे वहाँ पे छियासठ बच्चे, सिक्सटी सिक्स बच्चे थे वहाँ पर, और उसमें मौत का आंकड़ा जो है पाँच से दस के बीच में बताया जा रहा है, लेकिन ऐसा लगता है कि मौत का आंकड़ा ज़्यादा होगा, क्योंकि वहाँ पर निकलने का कोई रास्ता नहीं है।
जी।
जो रास्ता दरवाज़ा था वो बंद कर दिया गया था। वार्ड बॉय और नर्स का जो बताया गया है कि आपसी कोई विवाद था, अब वार्ड बॉय और नर्स अगर लड़ेंगे तो क्या इतने लोगों की जान लेकर के वो अपनी लड़ाई ख़त्म करेंगे? ये सोचने का विषय है।
तो
कार्यक्रम का जो नाम है अपना, जिस तरह से आपने बताया, सवाल जनता के मुद्दे जनहित के, उस सवाल जनता में जनता ये सवाल कर रही है कि भैया हमीदिया अस्पताल में ऐसी क्या व्यवस्थाओं की कमी थी, इतना बड़ा अस्पताल राजधानी में लेकर बैठे हो आप, मुख्यमंत्री वहाँ पर है श्यामला हिल में, बिल्कुल बगल में ही, शासन प्रशासन की नाक के नीचे ये सब हो गया, कौन देखने वाला है?
मुद्दे जनहित के। तो कहीं ना कहीं देखिए, कहीं ना कहीं जो राजधानी भोपाल में अभी कांड हुआ है और जो अभी जो छोटे छोटे ज़िले हैं कहीं ना कहीं उनमें भी ये लापरवाही हो रही होगी।
जी।
बिल्कुल।
मैं वही बात मैं कहना चाह रहा था कि यहाँ पर तो शासन प्रशासन, मुख्यमंत्री, स्वास्थ्य मंत्री सभी हैं यहाँ पर। छोटे शहरों में, छोटे ज़िलों में जो मध्य प्रदेश के और दूर दराज के इलाके हैं, वहाँ पे कोई ऐसी अनहोनी घटना अगर होगी क्या होगा वहाँ पर? वहाँ तो व्यवस्थाएं भी नहीं होंगी। तो मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि शासन प्रशासन ने वहाँ पर अभी क्या किया?
ठीक है, बयानबाजी हो गई, हल्ला हल्ला गुल्ला हो गया, विपक्ष ने अपना काम कर दिया, सरकार ने सस्पेंड करके अपना काम कर दिया, लेकिन लोगों की जान से खिलवाड़ खिलवाड़ तो होता रहेगा ना।
अभी अभी कहने में न्यूज़ में आ रहा है कि सरकार जो सीएम है अपने भोपाल में, उन्होंने भी आदेश दिए हैं जो सख्ती है अभी जो कर, मतलब हॉस्पिटलों पे दी गई।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल सस्पेंड किया है वहाँ पर कुछ अधिकारियों को बिल्कुल, लेकिन मैं ना कहना ये है कि सस्पेंड हो गए, दूसरे आ जाएंगे वहाँ पर।
जी बिल्कुल।
उस व्यवस्थाओं को देखने वाला कौन है? वो अधिकारी तो नहीं देखेगा ना, जो एजेंसी होगी, ठेकेदार होंगे। मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि ये स्टूडियो है आपका, यहाँ पे कोई दुर्घटना अगर होती है तो उस दुर्घटना का जिम्मेदार तो वो हमारे जो बिजली के जो कर्मचारी काम करते होंगे यहाँ पे, जो इलेक्ट्रिशियन है, उनका काम है दुरुस्त करना। तो वो जो एजेंसी है वहाँ पर ठेकेदारी जो करती है, जो चीज़ों को देखती है, जो व्यवस्थाएं चलाती है, ऐसा प्रबंधन वहाँ पर होना चाहिए कि इतने बड़े अस्पताल में, जो कि हमारा मध्य प्रदेश का तीन हज़ार बिस्तर का अस्पताल होने वाला है, वहाँ पर ये अव्यवस्थाएँ कहीं ना कहीं सरकार की और प्रशासन की चूक है।
जी बिल्कुल बहुत। देखिए शासन प्रशासन तो बहुत कुछ करती है, आदेश भी देती है, उसका पालन सही से नहीं किया जा रहा है, दिक्कत यहाँ पर आ जाती है।
देखिए, आप भोपाल क्या बल्कि मध्य प्रदेश में आजकल एक मुद्दा बड़ा ज़ोरों पर चल रहा है, वो है फर्जी अस्पतालों का। आप देखिए, हमीदिया अस्पताल, सरकारी अस्पताल में ये सब चल रहा है, उन फर्जी अस्पतालों का क्या होता होगा वहाँ पर, जो छोटी छोटी दुकानों पर एक बोर्ड लगा के बैठे हुए हैं, कोई संसाधन नहीं है वहाँ पर, कोई संसाधन नहीं है, इंसान मर रहा है, उन्हें कोई मतलब नहीं है, कैसे होगी व्यवस्था दुरुस्त?
जी संसाधन के साथ में देखिए वो तो कहीं ना कहीं ये जो जो निर्देश देते हैं, जो जिसका जहाँ से जो अधिकारी होते हैं, कहीं ना कहीं उनकी लापरवाही बहुत बड़ी है ये तो इसमें।
जी बिल्कुल लापरवाही है, इस लापरवाही का अंत कैसे होगा, ये व्यवस्थाएं सही कैसे होंगी?
ये तो जांच करने वाले की जिम्मेदारी होना चाहिए।
जांच करने की अगर आपने बात की है तो जांच अधिकारी बनाया गया है हमीदिया वाले मामले में, सुलेमान साहब को, जो कि प्रमुख सचिव रह चुके हैं स्वास्थ्य विभाग में, अभी भी हैं, लेकिन वो क्या कर रहे हैं, वो अभी तक अस्पतालों की जांच तो कर नहीं पाए।
जी बिल्कुल।
इतने आ, मीडिया में आ रहा है, इतनी शिकायतें हो रही हैं, ये अस्पताल कहीं ना कहीं आगे जाकर एक मौत का कारण, लोगों की मौतों का कारण बनेंगे। क्योंकि हमें तो ये पता है ना कि हमारे घर के साइड में एक सौ बिस्तरों वाला अस्पताल चल रहा है, लेकिन बीमारी में हम जाके देखते हैं तो वहाँ तो एक छोटी सी दुकान दिखती है, एक बोर्ड लगा हुआ है सौ बिस्तर का अस्पताल।
जी।
कौन इन्हें मान्यता दे रहा है, कौन इन लोगों को अस्पताल चलाने की परमिशन दे रहा है, वो कौन लोग हैं जो किस तरीके से हेर फेर करके या जो भी उनके रास्ते हों, जो भी उनकी व्यवस्था है, परमिशन ले लेते हैं।
जी कहीं ना कहीं जो परमिशन की इजाज़त देता है उसकी बड़ी लापरवाही बहुत बड़ी है।
मैडम, मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा और हमारी जनता को भी बताना चाहूँगा कि एक माफिया गैंग होता है, वो एक नर्सिंग कॉलेज, पैरामेडिकल कॉलेज उन्हें खोलना है, उसकी आड़ में उनको अस्पताल दिखाना ही दिखाना है, हॉस्टल दिखाना ही दिखाना है। लेकिन क्या हो रहा है वहाँ पे? कोई अस्पताल नहीं है, कोई हॉस्टल नहीं है, कॉलेज चल रहा है, स्कॉलरशिप से बच्चों की फ़ीस ली जा रही है।
जब आप उनका जो बेसिक है बच्चों का वो है पढ़ाई, एजुकेशन।
जी।
बात कर रहे थे नर्स और वार्ड बॉय की लड़ाई की, कहीं ना कहीं ये देखिएगा जो उनकी जो पढ़ाई है, एजुकेशन ही नहीं है उनकी।
जी बिल्कुल।
वो बच्चा निकलता कहाँ से ये बताइए आप। वो बच्चा तो उस फर्जी अस्पताल से निकलना है ना, उस नर्सिंग कॉलेज से पढ़ के आ रही है लड़की जो नर्स है आज, या जो पैरामेडिकल से आ रहा है वो वार्ड बॉय है आज, उनकी एजुकेशन ही नहीं है।
हाँ।
वो तो बस स्कॉलरशिप से पढ़ाई कर दी, कोई अस्पताल नहीं है, कोई हॉस्टल नहीं है, और वो अपना एक डिग्री डिप्लोमा लेकर के आगे बढ़ गए। और आज ये सब हमें दुर्घटनाएं देखने को मिल रही हैं। कहने का मतलब ये कि कहीं ना कहीं टैलेंट और एजुकेशन जो है वो पीछे रह गया इन सब चीज़ों के आगे।
नहीं देखिए, कहीं ना कहीं तो ये है कि जो आपने अभी मामला बोला है एजुकेशन के बारे में, एजुकेशन का सिस्टम तो सही है, सब डिग्री लेके तो आगे चले जाते हैं, लेकिन उनके उनके पास एक्सपीरियंस नहीं है, उनके पास नॉलेज नहीं है, तो ये शासन की सबसे बड़ी लापरवाही है।
बिल्कुल
उनको देखना चाहिए कि इंसान में टैलेंट हो किस में नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल वही बात है। अब अब जैसे हमीदिया में है, अब विपक्ष ने अपना रोल कर दिया, पैदल मार्च हो गया, हल्ला गुल्ला हो गया, ठीक है। सरकार ने तुरंत हमारे सीएम साहब ने एक्शन लिया, अधिकारियों को सस्पेंड किया जो भी जिम्मेदार थे।
तो सस्पेंड करने से क्या होगा ये बताइए।
मैं ये जानना चाहता हूँ कि सस्पेंड के बाद वहाँ की व्यवस्थाएं दुरुस्त होना चाहिए। हमारा भी सरकार से आग्रह है कि वहाँ पे ऐसा प्रशासनिक जो ढांचा है उसमें कुछ ऐसे सुधार होने चाहिए। अस्पताल की एक एक चीज़ छोटी से लेकर बड़ी तक, जिस पर के सारा सिस्टम डिपेंड है, सारा स्वास्थ्य विभाग जो है हमारा वो डिपेंड है आज हमारे इलाज की व्यवस्थाओं पर।
जी।
और क्योंकि आपने देखा होगा कोरोना काल चल रहा है, दूसरा साल है ये कोरोना काल होते हुए 2020, 2021 वो भी कोरोना में चला गया।
हाँ, ठीक है। जी।
तो अगर ये हमारी तैयारियां इस तरीके की हैं और अगर कोरोना की तीसरी लहर आती है तो आप अंदाज़ करिए कि क्या होगा, कैसे व्यवस्थाएं चलेंगी।
देखिए
आज आप एक आग तो बुझा नहीं पा रहा है, आज एक आग के कंट्रोल हो नहीं पा रहा, कोरोना में इलाज कैसे होगा अगर तीसरी लहर आ गई तो।
जी। देखिए ये तो बहुत बड़ा मुद्दा है क्योंकि आज छोटे छोटे मासूमों ने अपनी जान गंवाई। हो सकता है आगे चल के कुछ बड़े भी हो सकते हैं उसमें शामिल, कुछ बुजुर्ग भी हो सकते हैं उसमें शामिल। तो कहीं ना कहीं शासन प्रशासन इस पर ध्यान दे, बहुत अच्छे से ध्यान दे खुद।
और मैं आपके माध्यम से मैं ये भी बोलना चाहता हूँ कि Rashtra Aajkal तो पहले से ही लड़ाई लड़ रहा है इस तरीके की इलाज की व्यवस्थाओं के लिए, ऐसे अस्पतालों के लिए जो कि नाम के लिए खोले गए हैं, ऐसे कॉलेज जो नाम के लिए खोले गए हैं।
जी।
हम चाहते हैं आप आम जनता और अधिकारी भी आगे आएँ और इसमें खुद शासन और प्रशासन स्वयं संज्ञान ले। सीएमओ साहब जो हैं हमारे मुख्य चिकित्सा अधिकारी, वो आगे आकर संज्ञान ले हर ज़िले के। भोपाल की बात नहीं कर रहा मैं, मैं चाहता हूँ हर ज़िले के मुख्य चिकित्सा सीएमओ साहब जो हैं वो आगे आएँ और इन मुद्दों पर संज्ञान लेते हुए एक विशेष टीम बनाएं जो अचानक छापेमारी वाली कार्रवाई करे।
कुछ हमारे हमारे दर्शकों को
मतलब अचानक से जाकर उस अस्पताल को चेक करें।
चलिए, बहुत अच्छा बात है ये तो।
अब मैं आपसे ये भी कहूँगा कि वो कमरा भी नहीं देखें, बिल्डिंग भी नहीं देखें, व्यवस्थाएं देखें वहाँ पर।
जी।
आज जैसे उन्होंने बोला कि निजी अस्पताल में भी सेफ्टी की जो फायर सेफ्टी है उसकी व्यवस्था है कि नहीं, उन्होंने आदेश दिए हैं सीएमओ साहब ने।
जी बिल्कुल। जी। अभी आदेश दिया है सीएम जी ने।
बिल्कुल ये आदेश जो है अब दिए गए हैं घटना होने के बाद।
जी।
Rashtra Aajkal हमेशा इस चीज़ के लिए लड़ाई पहले से लड़ता आ रहा है कि क्या अस्पतालों को पूरे मापदंडों पर मान्यता दी जा रही है। सरकारी है तो सरकारी के भी जांच होना चाहिए, निजी है तो निजी की भी जांच होना चाहिए। आज जनता जो है उसको आगे आना होगा इस लड़ाई में और अपने अपने इलाकों में वो खुद चेक करें कि वहाँ पर कोई इस तरह की गतिविधि तो नहीं हो रही है।
अभी जो सौ बेड वाले अस्पतालों के बारे में जो हॉस्पिटल खोलते हैं, पैरामेडिकल कॉलेज चला रहे हैं सौ बेड वाले अस्पताल की मान्यता लेकर, उसके बारे में कुछ हमारे दर्शकों को बताइए।
जी मैं मैडम मैं वही बता रहा था इतनी देर से कि ये जो परमिशन वाला जो काम है वो रुकना चाहिए। इस तरीके की जो अधिकारी स्वयं ये थोड़ा सा लालच में ना आए, कोई भी अधिकारी हो लालच में ना आए, बल्कि इंसानों की जान को देखें।
ठीक है।
ये अस्पतालों का मामला है, लोगों की जान का मामला है।
जी।
ये खाली ऐसा नहीं कि बिल्डिंग परमिशन लिया आपने मल्टी बना ली, बिल्डिंग परमिशन लेके आपने बड़े बड़े मॉल बना लिए, ये जान का मामला है। अगर आप किसी को परमिशन दे रहे हैं इसका मतलब आप उसको किसी की जान को, किसी बीमार को इलाज करने की आप अनुमति दे रहे हैं। अच्छे व्यवस्था होगी तो इलाज होगा, जान बचेगी। अगर व्यवस्थाएं नहीं होंगी तो इस तरह के परिणाम सामने आएंगे जो हमीदिया अस्पताल में अभी दुनिया के सामने है।
जी, बहुत है, बहुत अच्छी बात है। आज हमारे जो प्रोग्राम था हम तो पूछेंगे सवाल जनता के और मुद्दे जनहित के, इसके इसके कार्यक्रम के माध्यम से आपने कुछ जनता के सवाल हमारे सामने पेश किए, हमारे दर्शकों के सामने पेश किए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका जो आपने जनता के सवाल हमारे दर्शकों को बताया। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। कुछ और प्रोग्राम लेकर मैं आपके साथ फिर मिलूंगी। अभी दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार।